नमस्कार, आप सभी का स्वागत है THE EDUCATION में। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज की महत्वपूर्ण जानकारी निकल के आ रही है, जो आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से बीपीएससी 67वीं वैकेंसी के लिखित एग्जाम के बारे में और दूसरी केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के द्वारा बिहार पुलिस कांस्टेबल में 8415 पदों पर जो वैकेंसी दी गई है, इस वैकेंसी का लिखित एग्जाम का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा, इसकी पूरी जानकारी आप लोगों को देंगे, जिसकी जानकारी आज ही न्यूज़पेपर के माध्यम से प्रकाशित की गई है। तो दोस्तों, आप सभी को बीपीएससी और केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के द्वारा दोनों वैकेंसी के बारे में इंपॉर्टेंट जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और अभी तक अगर आप लोगों ने THE EDUCATION चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग THE EDUCATION को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी बीपीएससी 67वीं वैकेंसी को लेकर है, जिसकी जानकारी आप लोग को पहले मिली थी कि इसका एग्जाम 15 दिसंबर को लिया जाएगा, लेकिन अब जानकारी मिल रही है अब इसका एग्जाम 15 दिसंबर को नहीं लिया जाएगा। बीपीएससी 67वीं वैकेंसी का प्रारंभिक परीक्षा का डेट अब आगे बढ़ाया जाएगा। बिहार चुनाव को देखते हुए इसकी तिथि को आगे बढ़ाया गया है। अब इसका एग्जाम 15 जनवरी 2022 में लिया जाएगा। बीपीएससी 67वीं में 575 पदों पर वैकेंसी दी गई है और इसकी अधिसूचना बहुत ही जल्द बीपीएससी के ऑफिशियल साइट के माध्यम से जारी किया जाएगा। और आज की सबसे बड़ी जानकारी केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के द्वारा जो बिहार पुलिस कांस्टेबल 8415 पदों पर जो वैकेंसी दी गई है, इस वैकेंसी के लिखित एग्जाम के रिजल्ट को लेकर जानकारी प्रकाशित की गई है, जो कि जानकारी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इससे पहले काफ़ी बच्चे इसके रिजल्ट को लेकर ट्विटर पर ट्वीट भी किए हैं और इसके रिजल्ट को लेकर आज की सबसे बड़ी जानकारी न्यूज़पेपर के माध्यम से भी प्रकाशित की जा रही है, जो आप लोग देख सकते हैं। इसमें बताया जा नवंबर में आएगा 8415 सिपाही की नियुक्ति का परिणाम, यानी केंद्रीय चयन परिषद के अध्यक्ष ने बताया कि राज्य में 8415 सिपाही की नियुक्ति के लिए लिखित परीक्षा का परिणाम नवंबर में आएगा। लिखित परीक्षा का आयोजन मार्च 2021 में आयोजित की गई थी। इसका उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन कार्य जारी है और इसका इसका रिजल्ट नवंबर के अंत में जारी किया जाएगा। यानी जानकारी के अनुसार नवंबर के अंत तक बिहार पुलिस कांस्टेबल 8415 vacancy का लिखित एग्जाम का रिजल्ट जारी किया जाएगा। फिलहाल सीएसबीसी के द्वारा चलन दस्ता सिपाही के पद पर जो वैकेंसी दी गई है, इसका फिजिकल एग्जाम डेट को लेकर नोटिस जारी किया गया है। इसका फिजिकल एग्जाम 15 नवंबर को होगा। वहीं बिहार पुलिस कांस्टेबल 8415 vacancy का फिजिकल एग्जाम की बात करें और मिली जानकारी के अनुसार बिहार पुलिस कांस्टेबल 8415 vacancy का लिखित एग्जाम का रिजल्ट नवंबर के अंत तक और इसका फिजिकल एग्जाम दिसंबर में लिया जाएगा। बाकी आगे की जानकारी के लिए आप लोग THE EDUCATION को सब्सक्राइब जरूर कर ले। Thank you watching for video.